ये कुछ सड़क छाप यहाँ पर लड़के खड़े हैं, एक मिनट, इनके मुंह पर क्या मसला है? क्या मसला है?
इंटरव्यू देखने आए हैं, पता चला जी किस चीज़
पीछे से बकवास क्या की तुमने? मैं तुम्हारे मुंह पे ना। ये हैं पंजाब पुलिस के होनहार नौजवान जो हमारे रखवाले बने हुए हैं, औरतों के खिलाफ हरासमेंट को रोकते हैं, लेकिन ये खुद लड़कियां छेड़े हैं।
मोदी की इतनी अहमियत नहीं जो पाकिस्तान आ सके, उसके साले की इतनी औकात है जो पाकिस्तान, वो पाकिस्तान उसको इस काबिल समझता ही नहीं है।
तो दावतनामा तो हमने भिजवाया है ना।
असल में एक तो मोदी साहब जब से आए हैं ना, ये इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन काफ़ी यानी डैमेज है, सही नहीं है। और दो, मोदी साहब जो उनसे है ना, वो सियासतदान नहीं है, वो बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना दिल में कीना मुनाफ़क़त रखने वाले।
ये बात अभी हमारी तो बड़ी इम्पोर्टेंट है, लेकिन आप इस बात को रहने दें कि हमारा मुल्क बहुत अच्छा है, बाकी मुल्कों से हमारा मुल्क बहुत अच्छा है। सबसे पाकिस्तान, बस पाकिस्तान के आगे कुछ नहीं।
अच्छा, आपकी नहीं, आप पाकिस्तान से मोहब्बत करें, बिल्कुल करें, आपको कोई रोक नहीं रहा।
पाकिस्तान आई लो।
आपके दिल में भी मोहब्बत है पाकिस्तान के लिए, मेरे दिल में भी मोहब्बत है, लेकिन पाकिस्तान से मोहब्बत के लिए इंडिया से नफरत करना लाजमी है।
नहीं, वो हमारे से नफरत करता है। आपने
पहले पाकिस्तान की तरफ से एक दावतनामा भिजवाया गया था, एक इनविटेशन भिजवाया गया था भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को, जिसमें कहा गया था कि अक्टूबर 15-16 को SCO meeting है इस्लामाबाद के अंदर, तो आपकी शिरकत लाजमी होनी चाहिए, लेकिन उसका अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया। भारत की तरफ से किसी किस्म का हाँ या ना में जवाब नहीं दिया गया, लेकिन उसी के बरक्स रशिया को ये कंफर्मेशन दे दी गई है, रशिया को येस बोल दिया गया है। रशिया के अंदर 22 अक्टूबर को ब्रिक्स की मीटिंग होने वाली है, जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उनको कहा है कि हाँ भाई मैं आ रहा हूँ और दोबारा विजिट होने वाला है रशिया के अंदर प्राइम मिनिस्टर मोदी का। तो क्या पाकिस्तान की ये इंपॉर्टेंस है? क्या पाकिस्तान से ज़्यादा इंपॉर्टेंस रशिया को दी गई है?
देखिए, कुछ ना चीज़ें आपको ना क्लियर कट होनी चाहिए। अब ना आप रशिया को पाकिस्तान से कंपेयर करेंगे तो लाज़मी बात है आप मेहरान को मर्सिडीज़ से कंपेयर कर रहे हैं। 75 साल में हमने सिर्फ अमेरिका के ऊपर रिलाई किया है, तो it's pretty simple कि हमारी कोई वर्थ ही नहीं है। हम बस एक क्या कहते हो प्यादा है हम अमेरिका का। हाँ, वो अलहदा बात है कि हम खुद भी बड़े मुनाफिक लोग हैं, अमेरिका भी दा लगा गए हैं। <laughs>
वैसे ये तो बात आपकी सच है, लेकिन मैं यहाँ पर आपसे ये पूछना चाहूँगी, क्या हम यहाँ पर इग्नोर हुए हैं कि हमारी बात का हाँ या ना में जवाब भी नहीं और रशिया को डायरेक्ट यस?
डेफिनेटली आप अपनी इकॉनमीज़ को कंपेयर कर लो, आपकी वर्थ नहीं है वर्ल्ड वाइड में, आपका वर्स्ट पासपोर्ट है। नंबर इंडिया को इस वक्त क्या चाहिए? इंडिया के लोग लॉजिकल हैं, अब वो सोच रहे हैं अपने दिमाग से, वो लोग कह रहे हैं कि नहीं हमें अपना मुल्क बेहतर करना है। तो हर कोई ना अपने ओन इंटरेस्ट के लिए काम करता है। मैं इधर खड़ा हूँ, मेरे इंटरेस्ट होगा तो मैं खड़ा हूँ, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता वरना। तो इसलिए अगर देखा जाए ना तो अमेरिका को क्या कहते हैं, इंडिया को कोई हमारे अंदर इंटरेस्ट शो नहीं हो रहा, हम उनको कुछ दिखा ही नहीं पा रहे। और करने आपका अफगानिस्तान के साथ अच्छे भले ताल्लुकात है जब तालिबान की हुकूमत आई, अभी देखिए वर्स्ट तरीन हालात में। क्यों? क्योंकि अमेरिका की हम गुलामी करते हैं बैठ के।
So
असल में एक तो मोदी साहब जब से आए हैं ना, ये इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन काफ़ी यानी डैमेज हैं, सही नहीं है। हालांकि हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने जो भी इख्तलाफात होने के बावजूद ने बोला ये शंघाई कॉन्फ्रेंस है, आना चाहिए।
अच्छा देखिए मेरी बात सुनिए, आपने बोला है कि वो लोग हमें पसंद नहीं करते, वो क्यों पसंद नहीं करते? क्योंकि इंडिया टूटकर पाकिस्तान बना। अब तो ये एक नेचुरल सी चीज़ है, जब आपका वतन टूटेगा, जब आपकी सरजमीन टूटेगी तो आपके दिल में कुछ ना कुछ तो होगा ना। और दूसरी बात ये कि वो हिंदू हैं, वो जो भी हैं, देखिए मेरी बात सुने, ट्रेड तो 2019 में हमारी तरफ से बंद की गई थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा ही है, ऐसा ही है। बहरहाल, लेकिन ये है कि मोदी साहब को ना जांचना बड़ा मुश्किल है और जो कुछ उन्होंने गुजरात में मुसलमानों के साथ किया हुआ है, अब वो सियासतदान नहीं है, यकीन जाने सियासत।
वो क्या इस दफ़ा गुजरात से उनको पूरी 26 की 26 सीट्स मिली हैं।
जी, गुजरात का कसाई कहा जाता है उसको, मुसलमानों का मर्डर किया हुआ है।
जल्दी है तो हम कहते हैं चढ़ाई की थी,
जी, जिसे हम कहते ये यानी कि इंडिया ने ना जब कश्मीर पे कब्ज़ा किया, हम पाकिस्तानी या पीपल ऑफ पाकिस्तान उस वक्त बिजी थे, माइंड अपसेट था, ठीक है। फिर हमारे मोहम्मद अली जिन्ना साहब की भी डेथ हो गई।
वो मोदी की इतनी अहमियत नहीं जो पाकिस्तान आ सके, उसके साले की इतनी औकात है जो पाकिस्तान, वो पाकिस्तान उसको इस काबिल समझता ही नहीं है।
तो दावतनामा तो हमने भिजवाया है ना उनको।
मोदी को तो कोई इस काबिल समझता ही नहीं है। अगर बांग्लादेश में उसने क्या नाम इसका जो है हसीना वाजिद ने जो काम किया और उसने नरेंद्र मोदी ने बगैरत ने उसको पनाह दी है वहाँ पे। मैंने आज की खबर,
पाकिस्तानी खबरों पे जरा फोकस किया करें ना, कितने जुर्म हम लोग कर रहे हैं।
मुल्क में कोई जुर्म हो रहा है ना तो उसकी वजह भी तो आप देखें ना क्यों हो रहा है। कारोबार नहीं है, महंगाई इतनी है, लोग जुर्म नहीं करेंगे तो क्या करेंगे?
जुर्म अलाउ है
देखिए हमारा मुल्क बहुत अच्छा है, बाकी मुल्कों से हमारा मुल्क बहुत अच्छा है,
इस लिहाज से, ठीक है, मैं आपकी बात मान लेती हूँ, इस्लामिक में रहते हो, लेकिन मुझे ये बताएगा कि इम्पोर्टेंस किस लिहाज से है हमारी,
इस्लामी मुल्क है हमारा, बस। हमारी इम्पोर्टेंस तो किसी लिहाज से भी देखी जाए तो नहीं है, क्योंकि जो हालात हैं उसमें तो कुछ भी नहीं है हमारे <laughs> यहाँ के।
क्यों?
ये आप देख नहीं रहे क्या हालात चल रहे हैं।
हाँ तो
आज देखें कारोबार बंद पड़े हुए, कई लोग बेचारे भूखे जो बैठे हैं, दिहाड़ीदार बंदे, वो क्या करेंगे, कौन जाएगा मुझे बताएं। ये सारे उसको मोदी को दावत दे रहे हैं पाकिस्तान आने की, तो पहले अपने मुल्क को तो सीधा कर लो यार तुम लोग।
उसका कोई तुक नहीं रहेगा, उसका कोई तुक। क्या मसला हो गया?
कह रहा है सड़क पे जनानी खड़ी क्यों है?
क्या बोला इसने? एक मिनट यहीं पर ही रुकिएगा।
पूछो पूछो, ये भागने ना
ये कुछ सड़क छाप यहाँ पर लड़के खड़े हैं, एक मिनट इनके मुंह पर क्या मसला है? क्या मसला है?
इंटरव्यू देखने आए हैं, पता चला जी किस चीज।
पीछे से बकवास क्या की तुमने? मैं तुम्हारे मुंह पे ना, ये है पंजाब पुलिस के होनहार नौजवान जो हमारे रखवाले बने हुए हैं, औरतों के खिलाफ हरासमेंट को रोकते हैं, लेकिन ये खुद लड़कियां छेड़े हैं। इनकी नंबर प्लेट देखें आप, आपको क्लियरली दिख जाएगा ये पंजाब पुलिस है।
आप बोलिएगा, आप ये कुत्ते हैं पाकिस्तान के, ये इंपॉर्टेंस है पाकिस्तान की। आए
इसके आगे कुछ नहीं कह सकते। <laughs> बस इसके आगे कुछ कह ही नहीं सकते।
ये इंपॉर्टेंस है पाकिस्तान की। आपने इंपॉर्टेंस देख ली होगी, इसी वजह से हमें इनविटेशन नहीं दी जाती, ये करतूतें करेंगे जब।
ये हाँ, उनको पता है ना कि पाकिस्तान जाके ये कुछ होना हमारे साथ, इस वजह से वो आते ही नहीं है।
कौन सी इंपॉर्टेंस है आप बताएं? मोदी साहब को यहाँ बुलाया गया है, बुलाने की दावत दी गई है क्योंकि उनके बगैर एससीओ मीटिंग का मकसद अधूरा है ना। क्यों दुनिया उनको इतनी इंपॉर्टेंस देती है ये बताएं?
हालांकि हमारा बनता नहीं उसको बुलाना पाकिस्तान।
क्यों?
भाई जब एक दुश्मन मुल्क है जिसने आज तक कभी पाकिस्तान के बारे में अच्छा सोचा ही नहीं है, हम किसका सोचेंगे बताएं?
कौन सा? हमने सोचा उनके बारे में अच्छा?
हमारे पास क्या है? कुछ भी नहीं है। चार सूबे, उनके पास इतने सूबे।
जब आपका सबसे बड़ा दुश्मन चाइना है, इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन चाइना है, जब हम उनके पाँव धो धो के पी सकते हैं, तो फिर ये तो वो मुल्क के बारे में हम बात कर रहे हैं जिनके साथ हमारी तारीख जुड़ी हुई है। मोहब्बत है, लेकिन पाकिस्तान से मोहब्बत के लिए इंडिया से नफरत करना लाजमी है।
नहीं, वो हमारे से नफरत करता है। आपने ये नहीं देखा कि पाकिस्तान इंडिया से नफरत नहीं करता,
मैंने देखा है आपका इंटरव्यू।
इंडिया पाकिस्तान से नफरत करता है। भी देखा है, मेरा अपना एक बहुत अरसे पहले एक अजीज़ आया था, मैंने उसको बोला, मैं कहा यार हमारा पाकिस्तान, उस मोहल्ला मुसलमान था, मेरा रिश्तेदार था, इंडिया से आया था, कहता खबरदार इंडिया के बारे में कुछ नहीं कहना।
इंडिया का
तो क्यों? वो कहता मैं पाकिस्तान को यूँ कर दूंगा, यूँ कर दूंगा, हमारा बस चले। और हम लोग
वो इंडिया के मुसलमान भाई, उनका मुल्क इंडिया है, तो वो आपका पाकिस्तान है ना।
हमारा पाकिस्तान है बस।
आप मुहिब्बे वतन रहे, लेकिन आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो अपने मुल्क के साथ गद्दारी करें?
भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शंघाई सहयोग संगठन सीओ की बैठक में पाकिस्तान को कोई प्रत्यक्ष जवाब नहीं दिया। ये बैठक 2000 में ऑनलाइन माध्यम से आयोजित की गई थी, जिसमें सदस्य देशों के प्रमुखों ने भाग लिया। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने इस बैठक में अपनी उपस्थिति दर्ज की, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने उनके किसी भी बयान पर कोई सीधा उत्तर नहीं दिया। एससीओ बैठक के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने आतंकवाद, चरमपंथ और सीमा पार आतंकवाद जैसे मुद्दों पर जोर दिया, जो अक्सर पाकिस्तान से संबंधित होते हैं, लेकिन उन्होंने किसी भी देश का नाम लिए बिना अपने विचार रखे। मोदी ने क्षेत्रीय स्थिरता और सुरक्षा के लिए आतंकवाद के खतरे को समाप्त करने की आवश्यकता पर बल दिया। एससीओ की आगामी बैठक में प्रधानमंत्री मोदी के पाकिस्तान जाने को लेकर अभी कोई स्पष्ट घोषणा नहीं की गई है। हालांकि दोनों देशों के बीच तनावपूर्ण संबंधों को देखते हुए संभावना है कि भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों के बीच कोई द्विपक्षीय मुलाकात नहीं होगी। इसके अलावा एससीओ की पिछली बैठकों में भी भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों के बीच सीधा संवाद सीमित रहा है। भारत सरकार की कूटनीति हमेशा से आतंकवाद पर सख्त रुख अपनाने वाली रही है और ये नीति एससीओ जैसी बहुपक्षीय बैठकों में भी प्रतिबिंबित होती है।
इस बात को देखते हुए प्रधानमंत्री मोदी का पाकिस्तान के प्रति सावधान रवैया SCO की बैठक में भी दिखाई दिया। अभी के लिए SCO की भविष्य की बैठकों में दोनों देशों के नेताओं के बीच बातचीत की कोई उम्मीद नहीं है और ये देखा जाना बाकी है कि प्रधानमंत्री मोदी व्यक्तिगत रूप से SCO की आगामी बैठकों में पाकिस्तान का दौरा करेंगे या नहीं।
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।